Hello everyone, tasty food with Utkarsha में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Utkarsha और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं modak की रेसिपी। यह coconut modak है जो बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। तो चलिए बिना देर के इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। और इसे बनाने के लिए हम ले लेते हैं एक पैन और इस पैन में हम ले लेंगे दो छोटी चम्मच घी और इसी घी में हम डाल देते हैं दो कप डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर। इसे नारियल का बुरादा भी बोला जाता है, यह इजीली आपको मार्केट में मिल जाएगी। इस नारियल पाउडर को हम एक से डेढ़ मिनट के लिए बिल्कुल लगातार चलाते हुए लो फ्लेम पर भूनेंगे। तो आपको ये ध्यान रखना है कि फ्लेम बिल्कुल लो हो और इसे लगातार चलाते हुए एक से डेढ़ मिनट के लिए भूनें, नहीं तो ये नीचे से जल सकती है। डेढ़ मिनट के लिए मैंने इसे भून लिया है और अब हम इसमें डाल देंगे हाफ कप मिल्क पाउडर। तो मैंने यहाँ पे हाफ कप मिल्क पाउडर डाल दिया है, जो वीडियो में स्किप हो गई है दिखाना। यह मिल्क पाउडर जो है ऑप्शनल है, लेकिन अगर आपके पास घर में है तो आप ज़रूर डालें। इससे क्या होगी, ये मिल्क पाउडर दूध के साथ मिक्स होकर के मावा का काम करेगी इस modak में। तो इसलिए अगर आपके पास है तो आप डालें, नहीं है तो कोई बात नहीं, आप ऐसे भी इस modak को बना सकते हैं, आप इस मिल्क पाउडर को स्किप कर सकते हैं। और यहाँ पर आधे मिनट के लिए मिल्क पाउडर डालने के बाद मैंने इसे और भून लिया है। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे दो कप दूध। यह दूध बिल्कुल फुल क्रीम वाली है, तो यहाँ पर हमें दो कप दूध इसमें ऐड करनी है। तो पहले मैंने वन कप इसमें दूध डाला है, उसके बाद इसे मिक्स कर लिया। उसके बाद हम फिर वन कप और इसमें ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर टोटल मैंने दो कप दूध डाल दिया है। आप चाहें तो दूध की क्वांटिटी थोड़ी कम कर सकते हैं, लेकिन मैंने दो कप ही दूध डाला है। जितनी मैंने नारियल लिया था उतनी ही मैंने दूध भी डाल दिया है। यह दूध इसमें जब पकती है तो ये modak की जो टेस्ट होगी वो और भी अच्छी आएगी। और यहाँ पे फ्रेश मलाई थी मेरे पास, तो वो भी मैंने इसमें डाल दिया है। और ये जो दूध मैंने इसमें डाला है ये बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे थी और ये कच्ची दूध नहीं थी, ये बॉयल्ड दूध थी पहले से, जो कि रूम टेम्परेचर पे थी और उसे मैंने इसमें डाला है। और साथ ही अब हम डाल देंगे, डाल देते हैं इलायची पाउडर, या फिर आप इलायची को क्रश करके भी डाल सकते हैं। उसके बाद इसमें यहाँ पे हम फ्लेम को मीडियम रख करके दूध में इसे अच्छे से पका लेंगे इस नारियल को। तो ध्यान यही रखना है कि इसे बहुत देर के लिए नहीं छोड़ें, कुछ सेकंड पर चलाते रहें। और यहाँ पर अब हम डाल देते हैं हाफ कप चीनी। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दें, जैसा मीठा आप पसंद करते हो। और चीनी डालने के बाद भी हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हर कुछ सेकंड में दो तीन सेकंड पर इसे चलाते रहना है और दूध को हमें अच्छे से सुखा लेनी है। और ये देखिए, ये इस तरीके से हम इसे भून लेंगे और ये बिल्कुल अब फ्लेम को हम लो कर देते हैं। यहाँ पर बिल्कुल फ्लेम को मैंने लो कर दिया है और अब यहाँ पर दूध भी हमारी अच्छे से सूख चुकी है।
तो बस अब ये रेडी हो गई है। हम गैस की फ्लेम को बंद करके इसे एक प्लेट में निकाल देंगे, ठंडे होने के लिए छोड़ देंगे प्लेट में निकाल करके। तो यहाँ पर ये थोड़ी ठंडी हो चुकी है, इसे मैंने निकाल दिया था प्लेट में और ये थोड़ी ठंडी हो चुकी है। अब इजीली हम इसे हाथ से टच कर सकते हैं। बस बहुत ज़्यादा अभी ठंडी नहीं हुई है, थोड़ी ठंडी ये हो चुकी है। और अब हम इसे थ्री पोर्शन में डिवाइड कर देते हैं क्योंकि हम इसमें डालेंगे कलर। और अगर आप चाहें तो बिना कलर के भी इसे बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पर फूड कलर यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो फूड कलर यूज़ नहीं करते, आप चाहें तो ऐसे भी इस modak को बना सकते हैं। तो यहाँ पर ग्रीन और ऑरेंज कलर मैंने यूज़ किया है। ये खाने वाली कलर है जो मार्केट में मिल जाएगी आपको, या फिर आप घर में भी इस कलर को बना सकते हैं। तो थ्री पोर्शन में मैंने डिवाइड किया है और ऑरेंज और ग्रीन को मैंने इस तरीके से बना लिया और एक पोर्शन मेरी वाइट है। तो इस तरीके से हमने इसे मिला लिया है। तो ये ग्रीन वाली भी हमारी रेडी हो गई है। अब हम बनाएंगे इसे modak. तो सबसे पहले हम हाथ में अच्छे से घी से ग्रीस कर लेते हैं। और ये मैं बिना मोल्ड के बनाना बता रही हूँ आपको। अगर आपके पास मोल्ड है तो आप मोल्ड से भी बना सकते हैं, जो यानी सांचा से भी बना सकते हैं जो आती है modak वाली। और या फिर अगर आपके पास नहीं तो आप इजीली इसे हाथ से भी बना सकते हैं। तो इस तरीके से हम हाथ से बना लेंगे, इस तरीके से लड्डू बना लेंगे और उसके बाद इस तरीके से हाथ से हम इस तरीके से लंबा करते जाएंगे ऊपर से और इसे modak का शेप दे देंगे। नीचे से अच्छे से बेस को भी बना लेंगे। तो हाथों से भी आप इस तरीके से इसे इजीली बना सकते हैं। और ये modak हमारी बन गई है। लेकिन अगर आप इसमें डिज़ाइन देना चाहते हैं, जो अगर आप मोल्ड से बनाते हैं, सांचे से बनाते हैं, तो उसमें इस तरीके से डिज़ाइन होती है लंबी लंबी, तो आप उस तरीके से टूथपिक लेकर के आप इजीली इसमें डिज़ाइन बना सकते हैं, या फिर आप ऐसे भी इस modak को बना सकते हैं बिना डिज़ाइन के भी। तो इस तरीके से हम सभी modak बना लेंगे। बहुत ही आसानी से ये बन जाती है ये modak. अब मैं आपको एक और बना करके दिखा रही हूँ। बस इस तरीके से हम पहले लड्डू का फॉर्म देंगे, लड्डू बना लेंगे इस तरीके से हम, उसके बाद इसे modak का शेप दे देंगे। ये देखिए इस तरीके से हल्का प्रेस करते हुए इसे ऊपर उठाएंगे और अच्छे से बेस को भी बना लेंगे। तो ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से स्मूथ कर लेंगे सभी साइड से। और इस तरीके से मैंने modak बना लिया है और मैंने डिज़ाइन नहीं बनाया है, आप चाहें तो टूथपिक लेकर के डिज़ाइन बना सकते हैं। ऊपर से मैं थोड़ी सी नारियल, ये जो डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर थी, ऊपर से थोड़ी सी डाल दे रही हूँ। आप चाहें तो सभी साइड से इसे लगा सकते हैं या फिर ऐसे भी खा सकते हैं। तो ये टेस्टी सी modak बनकर हमारी तैयार हो गई है ट्राई कलर में। आप चाहें तो बिना कलर के भी इसे बना सकते हैं। बहुत अच्छी लगती है खाने में और बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो गई है ये modak. तो बिना देर के इस रेसिपी को बनाएं और मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन है उसे भी ऑन कर ले ताकि जो भी मैं लेटेस्ट वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो मिलती हूँ फिर किसी नेक्स्ट रेसिपी में। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.